हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म Unacademy पर। मैं Sangeeta आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो भाई आज का जो सेशन वो है जीएस के क्वेश्चन जो हम लोग डिस्कशन करेंगे। अभी देखिए जो टारगेट हम लोग लेकर चल रहे हैं, आपको पता होगा NTPC रेलवे हम लोग टारगेट लेकर चल रहे हैं। I hope video रोज का रोज आप लोग देखते होंगे और पसंद भी आता होगा, और पसंद आता है तो लाइक जरूर करिएगा। साथ ही साथ वीडियो को जितना ज़्यादा आप शेयर करोगे उतने ज़्यादा लोग कनेक्ट होंगे, जितना ज़्यादा लोग कनेक्ट होंगे उससे फ़ायदा आप ही को होना है। क्यों? क्योंकि फ़ायदा ये होगा आपको, क्योंकि आपके जो कॉम्पिटिटर हैं वो आपके संग जुड़ेंगे, then आपको पता चलेगा कि आप किस लेवल पर अभी तक पहुंचे हो प्रिपरेशन के, ठीक है ना। तो बिना लेट किए हुए अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि टेलीग्राम ऐप के थ्रू आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर डालना है let's crack SSC, then आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। इसके बाद दूसरा काम है आपके सामने prepare for SSC exam in thirty days, then full preparation, जो आपको Saturday revision, Sunday mock test मिलता है और आपके सामने डिटेल्स पूरी लिखी हैं, जिसमें C G S, C H S L, M T S, J E, steno सब आता है, ठीक है। इसके अलावा बात करें daily live class, daily live class की timing eight to nine P M and nine thirty to ten thirty P M जो हम लोग डेली लेते हैं क्लास, तो बिना देखे रह नहीं सकते हैं आप लोग, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट मिलेंगे, तो राइट। तो चलिए लेट किए बिना हम लोग स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले लास्ट पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगी, बताना क्या है कि आपके सामने लिखे हैं कोर्सेज और इन कोर्सेज को आपको परचेज करना है। इन कोर्सेज को परचेज करने के लिए आपको ध्यान देना है, आपको वन मंथ का चाहिए, थ्री मंथ का चाहिए, सिक्स मंथ का चाहिए, ट्वेल्व मंथ का चाहिए या फिर ट्वेंटी फोर मंथ्स का चाहिए। अगर आप इस कोर्स को परचेज करते हो तो आपको लगाना है कोड, और उस कोड का नाम है S A N G double E T A, Sangeeta code है। कौन सा कोड है? S A N G double E T A. याद रखिएगा इस कोड को आपको यूज करना है। क्या करना है? इस कोड का आपको यूज करना है। इस कोड से आपको मिलेगा टेन परसेंट का बिल्कुल ऑफ, ठीक है। बिना लेट के हुए पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर देना जा रहे हैं और आपको आंसर बताना है, राइट। तो चलिए, लॉ एस्क बेलाडीला से ज्यादातर खनन होता है, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताओ बेटा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा।
तो right answer is Hampton. Next question आपकी स्क्रीन पर, कागज उत्पादन के अग्रणी राज्य हैं, बताइए। Is a leading state is a paper production. इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? जल्दी से बताओ भाई, सभी लोग को आंसर बताना है, टाइम स्टार्ट हो चुका है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है Paschim Bengal. Right answer is Paschim Bengal. Next question, सबसे बड़ा टिब्बा फाइल में पाया जाता है। The largest dune is found in the file. Right answer क्या होगा? राइट आंसर इज का एंड खा, मतलब मध्य पूर्व एंड उत्तर अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमटन है, बताइए हमटन क्या है? क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया और राइट आंसर आप सभी लोग देते हुए चलोगे, ठीक है ना, बिना लेट किए हुए आप लोग सभी लोग आंसर देते हुए चलोगे बेटा। तो राइट आंसर इज सभी, मतलब सभी का मतलब समझ रहे हैं, शांत बहुत शुष्क हवा सहारा के ऊपर बनती है और अफ्रीकी तट के पश्चिम की ओर से दक्षिण पश्चिम की ओर चलती है। हवा दिसंबर से फरवरी तक शुष्क मौसम के दौरान चलती है। हवा सहारा से धूल की बड़ी मात्रा में ले जाने के लिए चलती है। तो राइट आंसर क्या है? सारे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, 2006 में दुनिया का सबसे बड़ा सोने का उत्पादक देश कौन सा देश था? क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया, आई होप आप लोग देख रहे होंगे, तो आप लोग आंसर भी देते हुए चलो बेटा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? सभी का स्वागत है भाई, जितने लोग भी जुड़ते जा रहे हो सभी का यहाँ पर स्वागत है और सभी लोग आंसर देते हुए ही चलोगे। 2006 में दुनिया का सबसे बड़ा सोने का उत्पादक देश, तो राइट आंसर इज, राइट आंसर है आपका दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन चिन्ह के रूप में वर्ल्ड वाइड फंड प्रकृति के लिए प्रयोग किया जाएगा? अच्छा आपको पता है ना डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का कई बार फुल फॉर्म, तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई बेटा अलग है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है यहाँ पर, ठीक है, वर्ल्ड वाइड फंड, ठीक है। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? सभी लोग आंसर देना है, सभी लोग को आंसर देना है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा?
Then right answer है पांडा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित देशों में से कौन जी एट समूह का सदस्य नहीं है? जी एट आपने सुना होगा, G eight, G seven, G twenty सुना है, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर है आपका Spain. Right answer is Spain. Next question, Pakistan जो राष्ट्रमंडल खेलों में फिर से शामिल हो गया है, बताइए कौन से साल इसने अपने आप को बाहर कर दिया था? Who pulled himself out of it in the year? तो राइट आंसर है 1972। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, निम्नलिखित देशों में से कौन सा सार्क का सदस्य नहीं है? आपको पता है ना सार्क में टोटल कितने मेंबर है? सार्क में टोटल एट मेंबर है, पता है? नहीं पता है तो जान लीजिए। टोटल मेंबर है सार्क में एट, और एट मेंबर में अगर हम बात करते हैं तो एट मेंबर में कौन सा सदस्य सार्क का नहीं है, आपको बताना है ये। चलिए भाई बता दीजिए। टोटल एट मेंबर हैं सार्क, जिसका फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation. 1985 में स्टैब्लिश हुआ था। हेडक्वार्टर इसका बात करें तो काठमांडू है इसका, Kathmandu, Kathmandu is the capital of Nepal. ठीक है, राइट आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? राइट आंसर हो गया म्यांमार। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा म्यांमार की बात आई है, म्यांमार पूछा बहुत जाता है। म्यांमार की आप बचाओगे करेंसी और आप बताओगे कैपिटल, तो पता होगा नेपीताओ और क्यात। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सार्क का मुख्य उद्देश्य क्या है? सार्क का मुख्य उद्देश्य क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सार्क का मुख्य उद्देश्य बताना है आपको।
तो सार्क का मुख्य उद्देश्य की बात करें तो सार्क का मुख्य उद्देश्य क्या हो जाएगा? क्षेत्रीय सहयोग। मैंने बोला ना, South Asian Association for Regional Cooperation. Next question, किस वर्ष में मिडी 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 जिसका फुल फॉर्म है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस शुरू की गई है? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी सभी लोग आंसर दो भाई, जितने लोग जुड़ते जाओ ना आंसर खटाखट देते जाओ, जितना आंसर दोगे आपको मजा उतना आएगा। आपकी अंदर की जो पावर है, पढ़ने की क्षमता है, बढ़ती जाएगी जब आपका आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या है? 1983। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दे रहे हैं। पीएलसी का अर्थ होता है, पीएलसी, पीएलसी का फुल फॉर्म, चलो भाई बताओ। तो राइट आंसर है निर्देश योग्य तर्क नियंत्रक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जब एक छोटे संकेत एम्पलीफायर की विशेषताओं को मापना कहते हैं, रेडियो रिसीवर अपने साथ संबंध हो सकता है शोर से। बताइए, when measuring the characteristics of a small signal amplifier is called, the radio receiver may be concerned with it noise from। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देन राइट आंसर है मौलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीबी कंप्यूटर संक्षिप्त नाम आमतौर पर डीबी का फुल फॉर्म क्या है? बताइए डीबी का फुल फॉर्म। डीबी आपने सुना होगा, बहुत लोगों ने सुना होगा।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा डाटाबेस। डेटाबेस याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आईएनआई विस्तार किस तरह की फाइल करने के लिए आमतौर पर संदर्भित है? बताइए। आईएनआई करेक्ट आंसर जल्दी से बताइए, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर है सिस्टम फाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, गैर कर राजस्व की कार्य प्रणाली में सुधार किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन बेटा आपकी स्क्रीन पर आ गया, राइट आंसर दीजिए, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर है वाणिज्यिक सिंचाई परियोजनाओं के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन, इसमें से एक को राष्ट्रीय ऋण के रूप में नहीं देखा जा सकता है? राष्ट्रीय ऋण नहीं है। Which of the following is not seen as a national debt? बताइए इसमें से राइट आंसर क्या होगा? देन राइट आंसर है राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र। सुना होगा आप लोगों ने नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, सुना है एनएससी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के राजस्व में अप्रत्यक्ष करों की हालत लगभग कैसी है?
तो राइट आंसर है 86 परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, घाटे की वित्त व्यवस्था सुना है, डेफिसिट फाइनेंसिंग सुना है? हमारे देश में आपको पता होगा घाटे का बजट भी बनता है, डेफिसिट बजट बनता है, सुना है आप लोग ने? घाटे का बजट मतलब सरकार के एक्सपेंडिचर ज्यादा, इनकम कम। क्लियर? तो घाटे की वित्त व्यवस्था का मतलब सरकार पैसे उधार लेता है। बताइए कहाँ से उधार लेगा? राइट आंसर बताइए भाई, सभी लोग राइट आंसर बताओ, क्या है करेक्ट आंसर? तो राइट आंसर is RBI. RBI की बात आई है, चलिए आरबीआई फर्स्ट अप्रैल 1935 एस्टैब्लिशमेंट, हेडक्वार्टर इसका है मुंबई, ठीक है। आपको गवर्नर की बात बता दें, आरबीआई गवर्नर है शक्तिकांत दास जो कि ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के हैं। आरबीआई में डिप्टी गवर्नर की संख्या कितनी होती है? फोर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य सरकारों के राजस्व निम्नलिखित स्रोतों से उठाया जाता है, केवल किसको छोड़कर?
तो राइट आंसर है, राइट आंसर है कृषि आयकर। राइट आंसर क्या है? कृषि आयकर। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, पोटेशियम नाइट्रेट किसमें प्रयोग किया जाता है? पोटेशियम नाइट्रेट किसमें प्रयोग किया जाता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? पोटेशियम नाइट्रेट किसमें प्रयोग किया जाता है? पोटेशियम नाइट्रेट किसमें प्रयोग किया जाता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताइए। देन राइट आंसर है उर्वरक। राइट आंसर इज उर्वरक। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पानी की स्थायी कठोरता को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? पानी की स्थायी कठोरता को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? चलो भाई आंसर दो सभी लोग। पानी की स्थायी कठोरता को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। The right answer is sodium carbonate. Right answer is sodium carbonate. Next question is, soda पानी होता है, डज सोडा कंटेन वाटर? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। चलो बच्चा लोग फटाफट आंसर दो, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? अपनी एक्यूरेसी को चेक करते हुए चलना कि आपकी एक्यूरेसी कैसी है। मतलब आपने 10 क्वेश्चन के आंसर दिए तो क्या 10 में 10 सही है, कि 10 में से 5 सही है, 5 गलत है, या आपने सिर्फ 10 में से 5 आंसर ही दिए हैं। The right answer is carbon dioxide. Next question, aluminium का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? एल्यूमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है।
तो राइट आंसर है बॉक्साइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी में अधिकांश घुलनशील है। पानी में अधिकांश घुलनशील है। पानी में अधिकांश घुलनशील है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। राइट आंसर है चीनी। चीनी चीनी। देखो कपूर भी नहीं घुलता। आप देखोगे कभी भी, मैंने आप एग्जाम्पल में बताती हूँ, मैंने एक दिन तेल लिया और तेल में कपूर को डाला और खूब गर्म किया, खूब गर्म किया, पर वो खुला नहीं, वो नहीं घुला। ठीक है, साधारण नमक भी पूरी तरह नहीं घुलता है, लेकिन चीनी जो होता है ना वो पूरी तरह घुल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडियन कैंसर अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इंडियन कैंसर अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? फटाफट बताइए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो राइट आंसर है लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता एलोरा की गुफाएं किसके निकट स्थित है? अजंता एलोरा की गुफाएं किसके निकट स्थित है? तो राइट आंसर है Aurangabad. Next question is national school of mines, national school of mines कहां पर स्थित है?
National school of mines कहाँ पर स्थित है? तो right answer is Dhanbad. Right answer is Dhanbad. Next question, Surya मंदिर कहाँ पर स्थित है? सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताना है आप लोगों को। सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? देन राइट आंसर है कोणार्क। आपको पता है कोणार्क कहाँ? उड़ीसा में, बहुत फेमस है, बहुत फेमस। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1981 किसका अंतर्राष्ट्रीय वर्ष था? 1981 किसका अंतर्राष्ट्रीय वर्ष था? तो राइट आंसर है विकलांग, विकलांग। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व मानव अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? वर्ल्ड ह्यूमन राइट डे कब मनाया जाता है? बताइए, वर्ल्ड ह्यूमन राइट डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड ह्यूमन राइट डे कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर है टेन दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व साक्षरता दिवस किस दिन मनाया जाता है? विश्व साक्षरता दिवस, वर्ल्ड लिटरेसी डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड लिटरेसी डे कब मनाया जाता है? दीजिए भाई क्वेश्चन का आंसर देते चलिए। विश्व साक्षरता दिवस किस दिन मनाया जाता है? राइट आंसर है आठ सितंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि किस दिन के रूप में मनाई जाती है? राजीव गांधी जी की पुण्यतिथि किस दिन के रूप में मनाई जाती है? बताइए। क्वेश्चन हो गया चेंज तो आंसर भी हो जाएगा चेंज। फटाफट बताओ भाई। राइट आंसर है आतंकवाद विरोधी दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 20 अगस्त को किस रूप में मनाया जाता है? 20 अगस्त को किस रूप के रूप में मनाया जाता है? बताइए। 20 अगस्त, 20 अगस्त।
तो राइट आंसर है सद्भावना दिवस। आपको पता होगा सद्भावना दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन, लहरों की संख्या एन इंटू टेंथ में बोह की कक्षा है। The number of waves is Bohr orbit in N into tenth. बताइए भाई इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर है एन। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीलियम परमाणु के आवोगाद्रो नंबर बड़े पैमाने पर है। The mass of the helium atom is Avogadro. बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? एंड करेक्ट आंसर है 4.00 ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंश का पता लगाने के लिए मुलायम एक्सरे उत्तरदायी है। बताओ भाई क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से आप सभी लोग कृपया करके जल्दी से आंसर दीजिए, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाए। तो राइट आंसर है नकली सिक्कों के वास्तविक सिक्के। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामग्री है जो गर्मी और दबाव के से अस्थायी रूप से विकृत हो सकता है। Which material said, said to be temporarily destroyed uh, by heat and pressure? दीजिए फटाफट answer. Next question and the right answer है थर्मोसेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिक की जनसंख्या है, नाभिक की जनसंख्या है। What is the mass number of nucleus? Proton और न्यूट्रॉन की संख्या का योग नाभिक में उपस्थित। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधा हार्मोन जो कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
करेक्ट आंसर जल्दी से बताइए, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है किनिन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूरोस्पोरा आनुवांशिक सामग्री के रूप में प्रयोग किया जाता है क्योंकि? बताओ भाई क्योंकि? तो राइट आंसर है या दस दिनों से कम जीवन चक्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्लोएम एक ऊतक है जिस किसमें पाया जाता है? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर है पौधे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एन टू तत्व ने स्थिर रखा है जीवमंडल को, वजह है? बताइए क्या वजह है? N two element has kept the biosphere the of reason. बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर इज नाइट्रोजन चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटीन वसा और कार्बोहाइड्रेट में से कोशिका झिल्ली में मौजूद है, बताइए इनमें से क्या सच है? इट इज ट्रू या wrong? Then the right answer is, right answer is, फटाक से बताओ भाई, जितनी जल्दी बताओगे उतना ज्यादा मजा आएगा। Right right answer is carbohydrate न्यूनतम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक ध्वज पर पांच छिद्रों या हलकों के बने सफेद हैं, बताइए बाएं से दाएं। पांच छिद्र जो होते हैं बाएं से दाएं के बने सफेद हैं, बताइए इसमें से राइट आंसर क्या है? Olympic flag is white made of five holes और सर्कल्स लेफ्ट टू राइट। आपको कलर बताना है। हेलो, हाँ हाँ आंटी, हम आपको दो मिनट में फ़ोन कर, क्लास ले रहे हैं आंटी, दो मिनट।
Then right answer is नीला, पीला, काला, हरा और लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने आखिरी हॉकी ओलंपिक गोल्ड में जीता है, बताइए ये कहाँ पर जीता है? आखिरी जो हॉकी ओलंपिक गोल्ड जीता है वो कहाँ पर जीता है? India won the last hockey Olympic in gold. The right answer is, right answer, right answer है आपका 1972 म्यूनिख। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2014 फुटबॉल विश्व कप के मेजबान देश कौन था? 2014 फुटबॉल विश्व कप का मेजबान देश कौन था? Who was the host country of the 2014 Football World Cup? The right answer is Brazil. गाना सुना है ब्राजील, तो भैया याद रखना, ठीक है। दुनिया का सबसे बड़ा उच्चतम आधार आधारित दूरबीन वेधशाला कहाँ पर स्थित है? बताइए भाई, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा भारत, मतलब इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हार्मोन इंसुलिन जो होता है वो एक है, बताइए क्या? The hormone insulin is one dash. Correct answer peptide. तो ये थे आपके 50 क्वेश्चंस। आई होप वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कर देना, लाइक के संग संग शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कोड को याद रखना है SANGEETA। इस कोड के थ्रू आपको मिलेगा 10% का ऑफ किसी भी कोर्स को परचेज करने पर। क्लियर? बेल आइकन ना दबाया तो बेल आइकन जरूर दबा देना। बेल आइकन दबाने से आपको मिलेगा डेली का नोटिफिकेशन कि भैया क्लास मैडम की आज इतने बजे है, देन हमको जुड़ना है। तो इतनी चीजें आपको ध्यान रखनी है, इतने अच्छे ध्यान रख के आपको डेली हमारे साथ जुड़ना है। और आई होप वीडियो पसंद आया होगा ही होगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिए और आपकी राय हमारे लिए बहुत important. Thank you so much class, thank you so much, thank you, thank you so much class.